Hello friends, hello everyone, फिर आज एक नया वीडियो, फिर से एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त, तो चाहे एक स्टूडेंट हो, चाहे वो रियल लाइफ हो, चाहे जिस तरीके की लाइफ हो, उसके लिए एक ज़बरदस्त और एक ज़बरदस्त सीख की बात करेंगे। वैसे तो I think सभी लोग इसके विषय में जानते होंगे, लेकिन एक जो भी हमारे तरीके से कोई चीज़ है आज उसकी बात करेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ाए उससे पहले बता दें कि जो लोग वीडियो देख रहे हैं आप लोग लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट पे बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, अगर आपको वीडियो पसंद आता, चैनल पसंद आता है, तो आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट पे बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सभी लोग जानते हैं कि जिस समय अर्जुन को महाभारत युद्ध टाइम में ही अचानक मोह पैदा हो गया, उन्होंने कहा कि अपने जो गुरु हैं, अपने जो तात हैं, जो अपने बिल्कुल सगे संबंधी हैं, आज हम उनसे युद्ध करेंगे। और उनको था ही, क्योंकि अर्जुन उस लेवल के थे कि उन सबको मार सकते थे, तो उन्होंने कहा इनको मार के, अपने सगे संबंधियों को मार करके, और हम हस्तिनापुर का राज्य क्या, उन्होंने साफ साफ भगवान कृष्ण से कहा था कि हे कृष्ण, इन लोगों को मार करके, अपने गुरु को, पितामह भीष्म को, जो हमारे सगे संबंधी हैं, इनको मार के अगर तीनों लोगों का राज्य मिले तब भी हमें नहीं चाहिए, हमें युद्ध करना ही नहीं है, युद्ध बिल्कुल नहीं चाहते। तो उस समय भगवान कृष्ण ने कर्म के महत्व को समझाया था। उस समय जो बात कही थी वो कर्म की बात कही थी, तो उसी की कुछ बात आज करेंगे कि क्या था वो कर्म का महत्व, क्या था जो भगवान कृष्ण ने उनको मेनली कहना चाहा था। सारी बातों को उन्होंने समझाया। उस कर्म की बेसिक जो महिमा होती, बेसिक वैल्यू होती है, उसके विषय में भगवान कृष्ण ने उनको समझाया था कि कर्म होता क्या है। नॉर्मली आप लाइफ में देखेंगे सभी लोग बोलते हैं, चाहे वो पेरेंट्स हो, टीचर हो, चाहे जो होते, बोले मेहनत करो बेटा, वर्क करो, लेकिन हर आदमी कर नहीं पाता है। लाइफ में एक चीज देखिए, कोई भी पर्सन एक नॉर्मल लाइफ नहीं जीना चाहता, हर आदमी एक श्रेष्ठ लाइफ जीना चाहता है, अच्छी लाइफ जीना चाहता है, लेकिन क्या सब आदमी उस चीज़ को हासिल कर लेता है? जैसे अर्जुन को ही उस समय मोह हुआ, ये सारी चीज़ें हुई, तो बिल्कुल सोचिए, बिल्कुल सारी चीज़ें, सेनाएं लग गई हैं, उसके बावजूद भी वो युद्ध से बिल्कुल नहीं करना चाह रहे थे। उन्होंने कहा कि हम इनसे युद्ध करेंगे ही नहीं, तभी उन्होंने उस महिमा की बात की थी। तो कर्म बिल्कुल अलग चीज़ होती है। उन्होंने एक बहुत बड़ी बात वहाँ पे कही थी कि अर्जुन, इस तीनों लोकों में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसे हम प्राप्त नहीं कर सकते, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो हमको हासिल नहीं है, फिर भी मैं कर्म कर रहा हूँ और लोगों को ये दिखा रहा हूँ कि एक निष्काम कर्म करते हुए भी जिंदगी जी जा सकती है।
निष्काम का मतलब होता है कि बिना स्वार्थ के, बिना किसी स्वार्थ के कर्म कर रहे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि दुनिया की हर चीज हमसे है, हर चीज में मैं व्याप्त हूँ, हर चीज हमको प्राप्त है, लेकिन फिर भी मैं कर्म कर रहा हूँ, ये लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए, कर्म के विषय की बात है तो कोई भी इंसान, कर्म एक ऐसी चीज होती है, मेहनत एक ऐसी चीज होती है कि बिना मेहनत किए आप जी नहीं सकते। आप सांस नहीं लेंगे, आप चलेंगे नहीं, आप खाएंगे नहीं, आप लेटे रहेंगे, कुछ भी, आप लेटे भी रहेंगे फिर भी आपके हार्ट की धड़कन तो शुरू रहेगी, आप सांस लेते रहेंगे, खाएंगे नहीं, चलेंगे नहीं, उठेंगे नहीं, फिर भी तो आप कर्म ही कर रहे हैं। और उसके अपोजिट चीज़ यह है कि कोई आदमी कर्म करना ही नहीं चाहता, बिना कर्म के आप जी नहीं सकते और कर्म कोई करना नहीं चाहता। बस इसी महत्व को उन्होंने समझाया था। यही बात उन्होंने अर्जुन को बताई थी कि तुम्हें राज्य चाहिए, तुम्हें सारी चीज़ें चाहिए, और तुम साथ में ये भी कह रहे हो कि अपने सगे संबंधियों से, अपने गुरु से, अपने पितामह से युद्ध भी नहीं करेंगे। इसी वैल्यू को उन्होंने समझाया था कि आप वहां पे अपने गुरु, अपने पितामह को मत देखिए, आप अपने कर्म को देखिए। वो कर्म करने को उन्होंने सलाह दी, वही चीज बिल्कुल लाइफ के लिए होती है। कर्म बिल्कुल यज्ञ की तरह होता है, बिल्कुल पूजा की तरह होता है, बिल्कुल एक तपस्या की तरह होता है। यही वो रीजन है जिसकी वजह से देखिए फिर वही बात आ रही है कि आप बिना कर्म के जी भी नहीं सकते और कोई आदमी कर्म करना भी नहीं चाहता, क्योंकि कर्म एक ऐसी चीज नहीं होती, कोई मार्केट का खिलौना नहीं है, कोई खाने वाली मिठाई नहीं। कर्म एक पूजा है, यज्ञ है, तपस्या है, एक बहुत बड़ी तपस्या होती है। जब भी आप देखें कर्म करने चलेंगे तो आपको दिक्कत होगी ही होगी। आप अपनी लाइफ में देख लीजिए, कोई भी काम, आप किसी भी पोस्ट पे हो, आप बहुत अच्छी पोस्ट पे होंगे, फिर भी आपको उस लेवल की जिम्मेदारियां निभानी पड़ रही होंगी। आप घर में होंगे, आप बिजनेस कर रहे होंगे, लेडी हाउसवाइफ होंगी, जॉब कर रही होंगी, तो आपको उस लेवल का वहां पे कर्म करना है, वर्क करना पड़ रहा होगा। जब भी आप कर्म करने चलेंगे, आप देखेंगे एक आपको अलग से एनर्जी लगानी पड़ेगी, एक अपनी जो सोल है, आत्मा को बड़ा फ्रेश करना होगा, तभी आप वर्क कर पाएंगे, कर्म कर पाएंगे, अदरवाइज आप कर्म कर ही नहीं पाएंगे। तो इसलिए कर्म बिल्कुल यज्ञ की तरह होता है, पूजा की तरह होता है। कर्म ही पूजा इसलिए बोला गया है। तो वही है पूजा, आपको पूरी एनर्जी के साथ लगना होगा, पूरी तरीके से आपको अपने मन को बस में करना होगा, तभी आप कर्म कर पाएंगे।
कोई भी स्टूडेंट होता है, किसी फील्ड पे आप हो, आप पढ़ाई की हो, आप यूट्यूबर हो, किसी भी फील्ड में हो, हर आदमी चाहता है कि हम सफलता की बुलंदियों पे जाएं, लेकिन वो जो सबसे बड़ी रुकावट होती है वो आदमी की कर्म ही होती है। कभी उसके मानसिकता खराब हो गई, कभी उसकी तबीयत खराब हो गई, कोई चीज़ हो गया, आप उन समस्याओं से जूझते रहेंगे। कभी आप लोगों की बातों पे ध्यान देंगे, क्योंकि आप पूरी तरीके से अपने आप को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे हैं, कर्म ही नहीं कर पा रहे हैं, मेहनत नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी महत्व को समझाया कि पूरी तरीके से आप अपने मन को, अपने दिमाग को, अपनी बुद्धि को बस में रख करके किसी तरीके से वे डेविएट नहीं होना चाहिए, उसी को कहते हैं। साथ में आप जिस भी फील्ड पे वर्क कर रहे हो, अगर आप मान लीजिए कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं, आपका फोकस वीडियो बनाने पे ना होकर के केवल इस पे जाता है कि हम बस टॉप क्लास के यूट्यूबर हो जाएं। आप कभी भी टॉप क्लास नहीं, आप जहां हैं वहां भी नहीं स्टैंड कर पाएंगे, आप डे टू डे नीचे गिरते चले जाएंगे। क्योंकि आपको मेहनत जब करनी होगी आप अपने वीडियो के लिए और यूट्यूब की क्या किसी फील्ड एक स्टूडेंट की बात किया जाए, कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, आप अगर आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं, आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको आईटी आईएएस को नहीं देखना है, आपको अपनी मेहनत को देखना है, पूरी तरीके से अपने आप को कंट्रोल में रख के। ये सबसे बड़ी चीज़ होती है कि जब भी आप मेहनत कर रहे होंगे आपका फोकस केवल आपके कर्म पे होना चाहिए। आपको किसी तरीके के उसके ग्लैमर, उसके रिजल्ट, उसकी सफलता असफलता, उसके सुख दुख, उसकी समस्याओं पे नहीं होना चाहिए। सिर्फ आपका ध्यान आपके कर्म पे होना चाहिए। इसीलिए कर्म को कहा गया है कि एक तपस्या है, एक पूजा होती है, एक यज्ञ होता है। तो जब पूरी तरीके से आप फोकस करेंगे, इसलिए <coughs> कर्म के महत्व को सबसे सर्वश्रेष्ठ बताया गया, एक सफलता की कुंजी है। अगर आप पूरे मन से कर्म करेंगे तो आपको सफलता से कोई रोक ही नहीं सकता है, आप सफल होंगे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, इसी वैल्यू को भगवान कृष्ण ने बताया है कि जब भी आप पूजा करिए, बिल्कुल आप उसको एक तपस्या की तरह, एक मेहनत, पूजा यज्ञ की तरह करिए, जिसमें आपका जब कर्म कर रहे हो पूरी तरीके से आपका अपने मन पे और आपके दिमाग पे कंट्रोल होना चाहिए। किसी तरीके से आपको दूसरी चीज़ों पे फोकस नहीं करना है। बस जिस लक्ष्य के लिए आप मेहनत कर रहे हैं तो आपका फोकस पूरी तरीके से मेहनत पे होना चाहिए। सफलता एक दिन आपके पैरों के नीचे होगी। Thank you.